तो आज हम स्टार्ट करते हैं वर्नियर कैलिपर। अब सवाल ये पैदा होता है, वो रीडिंग जो कि वन मिलीमीटर से भी छोटी हो, इट मींस कि अगर मुझे एक्यूरेसी चाहिए ग्रेटर देन वन मिलीमीटर, तो मैं ऐसे कौन से इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करूंगा, वो है वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज, जिसे हम माइक्रोमीटर भी कहते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं वर्नियर कैलिपर की। तो पहला पॉइंट तो मुझे ये समझ में आ गया कि वर्नियर कैलिपर से मेरे पास जो एक्यूरेसी है वो ग्रेटर देन आएगी वन मिलीमीटर। अब वो कितनी आएगी? आपने सबसे पहले वर्नियर कैलिपर को समझने के लिए इसकी कंस्ट्रक्शन को समझना जरूरी है। किस चीज को वर्नियर कैलिपर कहा जाता है ये समझेंगे, उसके बाद इसकी एक्यूरेसी निकालेंगे और उसके बाद देखेंगे इससे रीडिंग ली कैसे जाती है। सबसे पहले मेरा बेटा ये चीज समझ लें कि आपके पास वर्नियर कैलिपर के दो स्केल्स होते हैं, एक आपके पास फिक्स स्केल है और एक आपके पास मूवेबल है। या सिंपली जैसे कि आपको डायग्राम में वर्नियर कैलिपर दिखाया जा रहा है, इसमें अगर आप देखें तो आपको इसके दो जाज नजर आएंगे, एक फिक्स्ड है और एक मूवेबल है। जो फिक्स्ड है उसे हम मेन स्केल कहते हैं और जो कि मूवेबल है उसे हम वर्नियर स्केल कहते हैं। सबसे आसान काम, मुझे इन दोनों में देखना क्या है? देखना ये होगा कि मेन स्केल अगर आप गौर से देखें तो ये आपको मीटर रूलर की तरह नजर आ रहा है। अगर ये मीटर रूलर की तरह है तो हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि इस पे स्मॉलेस्ट रीडिंग क्या है। इस पे जो स्मॉलेस्ट रीडिंग आ रही है वो वन मिलीमीटर है। और वर्नियर स्केल पे आपने एक्चुअली ये देखना होगा कि टोटल नंबर ऑफ डिवीजन्स कितनी है। अगर आप इसको थोड़ा गौर से देखें, अगेन जो वर्नियर कैलिपर नजर आ रहा है, इसके ऊपर जो छोटा सा स्केल मूवेबल स्केल है जिसे वर्नियर स्केल कहा जाता है, इस पे जो टोटल नंबर ऑफ डिवीजन्स है उनकी तादाद जो आपको नजर आ रही है वो दस है, टेन है। अब आपने कैलकुलेट करना है इसका Least count, या जिसे हम एक्यूरेसी कहते हैं। तो इन जनरल यही फॉर्मूला मैं यूज करूंगा माइक्रोमीटर के लिए भी, यही फॉर्मूला यूज किया जाएगा वर्नियर कैलिपर में भी। सो Least count जब आपने कैलकुलेट करना है तो आप देखेंगे smallest reading on main scale, ये फॉर्मूला आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा है, smallest reading on main scale divided by number of divisions on vernier scale. जी बिल्कुल ठीक है। अब आप खुद ये चीज मुझे बता दें, स्मॉलेस्ट रीडिंग मेन स्केल पे कितनी है? बिल्कुल ठीक, वन मिलीमीटर।
और total number of divisions vernier scale पे कितनी आ रही है? एग्जैक्टली ऐसे ही है, दस। सो वन को टेन पे डिवाइड करेंगे तो आंसर कितना आया? बिल्कुल एक्यूरेट 0.1 मिलीमीटर। बिल्कुल ठीक हुआ। अब वर्नियर कैलिपर का कंपैरिजन करें आप मीटर रूलर और मेजरिंग टेप से, वहां पे स्मॉलेस्ट रीडिंग आप मेजर कर सकते थे सिर्फ वन मिलीमीटर तक, लेकिन यहां पे रीडिंग आप वन मिलीमीटर डिवाइडेड बाय टेन, मतलब उसके दसवें हिस्से तक आप रीडिंग को मेजर कर सकते हैं, तो जो कि 0.1 मिलीमीटर है। P1 के कुछ क्वेश्चंस में जब आपसे ये सवाल पूछा जाता है तो वो कन्वर्जन हुई होती है सेंटीमीटर में, तो आप मिलीमीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये आंसर आ जाएगा आपके पास 0.01 सेंटीमीटर। क्यों ऐसे किया? क्योंकि हमें बड़े अच्छे से पता है मीटर रूलर में हम ये बात बड़े अच्छे से पढ़ चुके हैं कि वन मिलीमीटर या one centimetre is equal to ten millimetre होता है, इसलिए हमने इसको लिख दिया 0.01 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले जैसे हमने स्टार्ट किया था तो हमें ये बात क्लियर हो चुकी है कि इसकी एक्यूरेसी ज्यादा क्यों है, क्योंकि इसका Least count कम है। कितना कम है जी? ये आपके पास आ रहा है 0.1 मिलीमीटर या 0.01 सेंटीमीटर। यहां तक इसकी कंस्ट्रक्शन की बात होगी। दो स्केल हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर हमने इसका यूज करना है तो इससे रीडिंग कैसे ली जाएगी। किसी भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट को इस्तेमाल करने से पहले सबसे पहले ये चीज चेक की जाती है कि उसमें कोई एरर है तो या नहीं। किसी भी किस्म का एरर किसी भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट में उसे जीरो एरर कहा जाता है। Any error in the measuring instrument is called the zero error of the instrument. जैसे कि आप किसी भी मेडिकल स्टोर में जाते हैं और मोस्टली आपने देखा होगा वहां पे मशीन पड़ी होती है जहां पे खड़े होके आप अपनी बॉडी का मैस कैलकुलेट कर सकते हैं। इन केस आप अभी खड़े नहीं हुए लेकिन वो 20 केजी दे रही है, it means कि आप उसमें देख सकते हो कि ये एरर मौजूद है, आप उसको रीसेट करते हो, जीरो जीरो पे लेके आते हो। इसी तरह किसी भी इंस्ट्रूमेंट को आपने इस्तेमाल करना है, उसको या तो आपने उसका एरर फाइंड आउट करना है कि आप 20 केजी के ऊपर जाके खड़े हो जाएं, 100 के हो गए तो 80 आपका है, 20 उसमें एरर था। इसी तरह या तो आप उसको जीरो जीरो पे लेके आओ। अब वर्नियर कैलिपर को भी हमने इसी तरह ही चेक करना होगा, क्या उसमें कोई एरर है या नहीं है। तो कैसे चेक करेंगे? आप ऐसे चेक करेंगे कि आप इसके दोनों जास को, जैसे कि आपको डायग्राम में स्क्रीन पे नजर आ रहा है, मैं दोनों जार्स को जेंटली क्लोज करूंगा। इसके जार्स के दरमियान मैंने कोई भी चीज नहीं रखी, जेंटली क्लोज किया। जेंटली क्लोज करने से जरा गौर से देखें, अगर वर्नियर स्केल की जीरो और मेन स्केल की जीरो दोनों एक ही पॉइंट पे कोइंसाइड कर रहे हैं, दोनों आमने सामने हैं, तो यहां पे जीरो एरर नहीं होगा, zero error will be zero, क्योंकि दोनों बिल्कुल आमने सामने हैं। लेकिन अगर दूसरा केस आपके सामने है, अगर ऐसा हो रहा है कि zero of the vernier scale main scale की जीरो के राइट पे आ रही है, आप राइट और लेफ्ट से याद रखें पॉजिटिव और नेगेटिव का, तो एरर पॉजिटिव होगा। लेकिन अगर यही zero of the vernier scale main scale की जीरो के लेफ्ट पे आ रही है तो एरर नेगेटिव होगा। तीन केसेस हैं, या तो एरर होगा ही नहीं, अगर एरर है तो या तो वो पॉजिटिव होगा या फिर नेगेटिव होगा। चेक करने के लिए करना क्या है, वर्नियर कैलिपर के जार्स में कोई भी चीज नहीं रखनी, जेंटली क्लोज करके दोनों जीरोस की पोजीशन देखनी है। अब ये बात बड़ी क्लियर है, आपकी आसानी के लिए बता रहा हूं, जो स्केल मूवेबल है वो वर्नियर स्केल है, तो वर्नियर स्केल की जीरो को ही मैं देखूंगा कि वो किस मेन स्केल के किस पॉइंट पर मौजूद है। क्लियर हो गया मेरा बेटा ये बात। अब रीडिंग कैसे लेंगे, बड़ा ही आसान मेथड है। अगर आपके पास किसी कॉइन का आपने डायमीटर कैलकुलेट करना है, आप डायग्राम में देखें, हमने उसको जार्स के दरमियान में फिक्स कर दिया। जैसे ही आप इसको जार्स के दरमियान में फिक्स करोगे, आपके पास दो रीडिंग आएंगी। एक रीडिंग को हम कहेंगे मेन स्केल रीडिंग और दूसरी रीडिंग को हम कहेंगे vernier scale reading. Step by step सुनिएगा ये रीडिंग लेनी कैसे है। अगर मेरे पास किसी किस्म का कोई जीरो एरर नहीं है तो मैं डायरेक्टली रीडिंग्स लूंगा। सबसे पहले मेन स्केल रीडिंग लेने के लिए मैं ये देखूंगा वर्नियर स्केल की जीरो, जैसे कि आप देख सकते हैं, मेन स्केल के किस पॉइंट पे मौजूद है। वर्नियर स्केल की जीरो मेन स्केल के किस पॉइंट पे मौजूद है। सपोज वो रीडिंग आपके पास आ रही है टू या टू पॉइंट टू, तो आपने लिख लिया जी मेन स्केल रीडिंग मेरे पास आ गई टू सेंटीमीटर। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो मूवेबल स्केल है जिसे हम वर्नियर स्केल कहते हैं, उसकी रीडिंग आप कैसे लोगे। इसी पोजीशन पर आपने ये चीज नोट करनी है कि वर्नियर स्केल के ऊपर जो दस डिवीजन्स हैं इनमें से वो कौन सी डिवीजन है, नंबर नोट करना है जो मेन स्केल की डिवीजन के बिल्कुल आमने सामने है, कोइंसाइड कर रही है। गौर से देखें, मैं फर्ज कर लेता हूं कि सिक्स डिवीजन ऐसी है जो मेन स्केल की डिवीजन के साथ मिल रही है, तो मैं यहां पे सिक्स्थ लिख लेता हूं। और इसके बाद आपने क्या करना है, इसके बाद आपने ये करना होगा, दोबारा रिपीट कर रहा हूं, वर्नियर स्केल की रीडिंग लेते हुए आपने ये नोट कर लिया कि कौन सी रीडिंग कोइंसाइड कर रही है और उस रीडिंग को आपने Least count ऑफ इंस्ट्रूमेंट के साथ मल्टीप्लाई कर देना है। बिल्कुल ठीक, क्योंकि पहली रीडिंग टू सेंटीमीटर है तो अभी हम सेंटीमीटर में वैल्यू ले लेते हैं, वो 0.01 है। अब फाइनल आंसर हमारा क्या होगा, सिंपली डायमीटर आपके पास आ जाएगा इन दोनों रीडिंग का sum, main scale reading plus vernier scale reading. ये था तब जब आपके पास किसी किस्म का कोई एरर मौजूद नहीं है। इन केस अगर एरर होता है, एरर होता है तो दो ही पॉसिबिलिटीज हैं, या तो वर्नियर स्केल की जीरो मेन स्केल की राइट पे है। अगर राइट पे है, अगेन आपने वो काम करना है जो वर्नियर स्केल रीडिंग में किया था कि कौन सी डिवीजन कोइंसाइड कर रही है। सपोज सेवन कोइंसाइड कर रही है तो सेवन को Least count के साथ मल्टीप्लाई करेंगे zero point zero seven, positive zero error है तो वैल्यू में इसमें इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। एरर अगर पॉजिटिव होगा, जैसे प्लस ट्वेंटी के जी था, आप खड़े हुए तो हंड्रेड हो गया, तो आपने प्लस ट्वेंटी को माइनस किया, सेम इसी तरह अगर यहां पे पॉजिटिव एरर होगा तो आप अपनी कैलकुलेटेड रीडिंग में से उस वैल्यू को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। अगर एरर नेगेटिव होगा तो आप उसको ऐड कर देंगे। So wish you good luck. और अगेन इसके बारे में किसी किस्म का कोई क्वेश्चन हो तो जरूर पूछेगा, लेक्चर को गौर से दोबारा से सुनिएगा। सबसे पहले हमने वर्नियर कैलिपर की एक्यूरेसी की बात की, एक्यूरेसी के बाद हमने उसके स्केल्स की कंस्ट्रक्शन की बात की, फिर फार्मूला पे आए और उसके बाद हमने जीरो एरर को डिस्कस किया और उसके बाद हमने ये देखा कि हम रीडिंग लेते कैसे हैं। P1 और P2 के क्वेश्चंस में आपके सामने ये सवाल इस तरह से पूछा जाता है कि आपको एक डायग्राम वर्नियर कैलिपर की दी जाती है और कहा जाता है कि आपके सामने जो रीडिंग है ये बताएं कि कितनी रीडिंग आ रही है। तो अपना बहुत सारा सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।